अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है safe use of electricity in homes, कि घरों के अंदर महफूज तरीके से आप कैसे electricity को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप electricity को महफूज तरीके से यूज़ करना चाहते हैं तो दो तीन तरीके हैं, आपको वो फॉलो करना पड़ेंगे। उनमें से एक आज study करेंगे, उसका नाम है फ्यूज़। कि आपको अपने घरों के अंदर फ्यूज़ को यूज़ करना है। फ्यूज़ को यूज़ करने की वजह से आप electricity के बहुत से हैज़र्ड से बच भी सकते हैं, आप electricity के बहुत से नुकसान से बच भी सकते हैं। अब ये फ्यूज़ क्या है और कैसे वर्क करता है, इसको समझते हैं। फ्यूज़ के अलावा और भी बहुत सी डिवाइस हैं जिनको आने वाली वीडियोस में हमने कवर करना है, तो आप उन सबको भी देखिएगा, आपको समझ आ जाएगी कि हमें इन सबको यूज़ करना चाहिए अपने घर की electricity को सेफ़ यूज़ करने के लिए। तो आज के वीडियो में हमने फ्यूज़ के बारे में पढ़ना है, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। फ्यूज़, फ्यूज़ क्या है? तो फ्यूज़ को समझने के लिए एक एग्जांपल आपके सामने है। ये एक बैटरी है और ये एक बल्ब है। मैं इस बल्ब को बैटरी से कनेक्ट करता हूँ। ये मैंने एक बार ले ली इस तरीके से, और दूसरी मैंने वायर यहाँ से कनेक्ट कर दी बल्ब के साथ, और दूसरी वायर मैंने बल्ब से यूँ कनेक्ट कर दी। मेरा बल्ब सिंपल ऑन हो जाएगा और लाइट यहाँ से आएगी, बल्ब ग्लो करेगा। अब मैं यूँ करता हूँ कि वायर का एक छोटा सा पीस कट कर लेता हूँ। ये मैंने एक छोटा सा पीस कट कर लिया और इसके रास्ते में एक बारीक सी वायर लगा देता हूँ। ये एक बारीक सी वायर है। ये लगाने का मकसद ये है कि जब मेरे इस बल्ब में से करंट गुजरेगा, यहाँ से करंट आएगा, इस वायर से गुजर के आगे जाएगा, लेकिन जब कभी करंट ज़्यादा गुजरेगा तो ये जो मैंने बीच में छोटी सी वायर लगाई है, जो कि बहुत बारीक सी थी, कमज़ोर सी वायर थी, जब करंट ज़्यादा गुजरेगा तो ज़्यादा गुजरने की वजह से ये वायर क्या हो जाएगी, मेरी गर्म हो जाएगी और गर्म होकर ये मेल्ट हो जाएगी। और जैसे ये मेल्ट होगी, इस वायर का दूसरी वायर से कनेक्शन भी ब्रेक हो जाएगा और कनेक्शन ब्रेक होने की वजह से करंट आगे फ्लो नहीं करेगा, जिस वजह से मेरा ये जो आगे वाली डिवाइस है या जो बल्ब है ये जलने से बच जाएगा। क्योंकि अगर इस बल्ब में से ज़्यादा करंट गुजरेगा तो बल्ब तो मेरा ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा। लेकिन बल्ब में से गुजरने से पहले उसको इस बारीक वायर में से गुजरना पड़ेगा। तो जैसे ही करंट इसके अंदर से गुजरेगा तो ये तो मेल्ट होकर पिघल जाएगी, और जैसे ही ये मेल्ट होकर पिघलेगी फ़ौरन से क्या होगा, थोड़ा सा कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा और करंट आगे नहीं जाएगा। हाँ, थोड़ी देर के लिए शुरू शुरू में जब करंट ज़्यादा आएगा थोड़ा सा करंट आगे चला जाएगा ज़रूर, लेकिन वो करंट थोड़ी देर के लिए जाएगा जिसको ये डिवाइस बियर कर सकती है। लेकिन ज़्यादा देर के लिए जाएगा तो ये डिवाइस तो ख़राब हो जाएगी, लेकिन ज़्यादा देर तक जाएगा ही नहीं, क्योंकि उससे पहले ही पीछे वाली जो वायर है वो हो जाएगी मेल्ट। अब ये जो वायर हमने लगाई बीच में, इसी वायर को हम कहते हैं ये हमारा फ्यूज़ है।
इसको अगर मैं इस तरीके से कवर कर लूँ, एक ग्लास के बॉक्स के अंदर कह लें या ग्लास के सिलेंडर के अंदर या शीशे के खोल के अंदर मैं इस वायर को लगा देता हूँ। उसका फ़ायदा ये होगा कि जब ये फ्यूज़ जल जाएगा तो मैं इस फ्यूज़ को निकालूंगा और इस जैसा एक और फ्यूज़ लेके दोबारा उसको इसकी जगह पे लगा दूंगा, तो मेरे लिए इसको रिप्लेस करना आसान हो जाएगा। ये जो चीज़ है ना मेरे पास, इसी को ही हम कहते हैं ये हमारा फ्यूज़ है। सिंपल सी बात है, फ्यूज़ यही काम करता है कि फ्यूज़ के बीच में एक, एक हल्की सी बारीक सी वायर होती है, वो उस वक्त जल जाती है जब ज़रूरत से ज़्यादा करंट गुजरता है, और इसी चीज़ को हम फ्यूज़ कहते हैं। यही इसकी डेफिनेशन है कि it is short and thin piece of metal wire, ये एक बारीक और छोटा सा मेटल का पीस है, that melt when large current pass through it, जो कि पिघल जाता है जब उसमें से ज़्यादा करंट गुजरता है, जो कि बात मैंने यहाँ पे बताई। यही हमारा फ्यूज़ होता है। एक बार याद रखिएगा कि हमने फ्यूज़ को हमेशा लाइव वायर के अंदर लगाना होता है। लाइव वायर वो होती है जिसमें से करंट ने आना होता है, तो करंट ने यहाँ से आना है तो यहीं पे लगाएंगे ताकि आते हुए वो करंट जब ज़्यादा पास करे तो तब मेल्ट हो। इसमें लगाने का तो फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि जब करंट इसमें से गुजर चुका होगा, इस बल्ब में से बल्ब जल चुका होगा, फिर आगे वाले फ्यूज़ में से गुजरेगा, तो उसका तो फ़ायदा नहीं होगा हमें। तो हमें करंट के रास्ते में लगानी है ताकि करंट आगे वाली डिवाइस में से गुजरने से पहले पीछे फ्यूज़ में से गुजरे और फ्यूज़ जल जाए और ये डिवाइस बच जाए। जी, ये फ्यूज़ था। अब इसके बारे में दो चार और बातें हैं, उसको भी देख लेते हैं कि फ्यूज़ क्या है। Fuse is a safety device that is connected in series. हाँ, ये बात याद रखिएगा कि फ्यूज़ को हम सीरीज तरीके से आपस में कनेक्ट करते हैं। सीरीज तरीका क्या होता है कि देखिए करंट का जो रास्ता था ना, मैंने करंट के रास्ते में ही कनेक्ट किया, ठीक है। तो इस तरह का जो मेथड होता है जिसमें करंट को फ्लो करने का एक ही रास्ता मिलता है और उसी रास्ते में आपने फ्यूज़ लगा दिया, तो हम कहेंगे कि हमारा फ्यूज़ सीरीज तरीके से कनेक्ट है। ये याद रखिएगा एमसीक्यूज के तौर पर। Connected in series with live wire, वही बात जो मैंने बताई थी कि लाइव वायर के साथ कनेक्ट किया जाता है इसको। In the circuit to protect the equipments when excess current flow, कि जब ज़रूरत से ज़्यादा करंट फ्लो करता है तब हम उन डिवाइसेस को बचाने के लिए, ज़्यादा करंट से बचाने के लिए हम फ्यूज़ को लगाते हैं लाइव वायर के रास्ते में। यहाँ तक फ्यूज़ की सारी बात होगी, उम्मीद करता हूँ समझ आया होगा आपको। अब फ्यूज़ जब जल जाता है तो जलने के बाद इसको कैसे रिप्लेस करना चाहिए और इस्तेमाल करने के भी कुछ सेफ्टी मेजर्स हैं फ्यूज़ को, उनको भी देख लेते हैं कि फ्यूज़ को आपको यूज़ करने से पहले किन किन एहतियात का, किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले fuse, fuse to use should have slightly more rating than current, कि आपको जो फ्यूज़ यूज़ करना है उसका जो आपको जो फ्यूज़ यूज़ करना है उसकी वैल्यू जो पीछे से करंट आ रहा है उससे थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए। मतलब फ़र्ज़ करें इस बैटरी से करंट आ रहा है मेरे पास तीन एम्पेयर का, और मुझे जो फ्यूज़ यूज़ करना है ना, ये फ्यूज़ मुझे यूज़ करना है थ्री पॉइंट टू एम्पेयर का, या थोड़ा सा ज़्यादा कर लेते हैं थ्री पॉइंट फाइव एम्पेयर का, इतना थोड़ा सा ज़्यादा रख के फ्यूज़ यूज़ करना है। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप फ्यूज़ भी तीन एम्पेयर का यूज़ कर लेंगे, तीन एम्पेयर का तो करंट पीछे से पहले ही आ रहा है और उतना तो हमें चाहिए भी है, और तीन एम्पेयर का करंट जब इसमें से गुजरेगा तो ये तो जल जाएगा, क्योंकि हमने फ्यूज़ लिया ही कौन सा तीन एम्पेयर वाला, तो ये तो जितना करंट चाहिए उत-, उतना भी नहीं पास होने देगा, ये तो जल जाएगा उसके गुजरने से ही। तो हमें थोड़ी सी करंट की वैल्यू, फ्यूज़ की वैल्यू ज़्यादा रखनी है ताकि करंट जितना चाहिए उतना तो गुजरे, जब उससे ज़्यादा अमाउंट में होगा तो फिर ये जलेगा। ओके, तो इसलिए हमें वो फ्यूज़ यूज़ करना है जिसकी वैल्यू थोड़ी सी ज़्यादा हो, जितनी पीछे से करंट आ रहा है उससे थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यू वाला फ्यूज़ यूज़ करना है। ये एक बात होगी। अब करते हैं दूसरी बात कि fuse should be connected in live wire so that appliances will not operate after fuse has blown. के वही बात कि फ्यूज़ को आपने लाइव वायर के अंदर यूज़ करना है ताकि फ्यूज़ जब जल जाए तो फ्यूज़ के जलने की वजह से आगे करंट ना जाए, और करंट ना जाएगा तो आगे वाली जो अप्लाइंसेज है वो जलेंगी नहीं, जलने से बच जाएंगी, इसलिए हमने इसे लाइव वायर के अंदर लगाना होता है। थर्ड इसका सेफ्टी मेजर देख लेते हैं कि switch off the main before changing any fuse, कि अगर आपको फ्यूज़ चेंज करना है, कि जैसे कि ये जल गया इसकी जगह आपको कोई नया फ्यूज़ लगाना है, तो आपको क्या करना है, पहले से पीछे मेन स्विच को ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद देन आपको ये यूज़ करना है ताकि, अ, यूज़ करते वक्त, इसको रिप्लेस करते वक्त आपको कोई करंट ना लगे। तो ये कुछ सेफ्टी मेजर्स थे कि फ्यूज़ को कैसे यूज़ करना है, वो हमने पढ़ लिए। ये शॉर्ट आता है बोर्ड में कि what are the safety measures for fuse, के फ्यूज़ को यूज़ करने के सेफ्टी मेजर्स क्या हैं, ये आपको आने चाहिए। बाकी इसकी डेफिनेशन याद होनी चाहिए और बाकी सारी बातें मैंने आपको बता दी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आया होगा। कुछ पूछना हो तो कमेंट करें, अच्छी लगे तब भी कमेंट करके बताया करें, दोस्तों तक शेयर भी किया करें। इस चैप्टर की प्लेलिस्ट के लिए यहाँ पे क्लिक करें, न्यूमेरिकल की प्लेलिस्ट के लिए यहाँ क्लिक कर लें, और कोई भी प्लेलिस्ट लेने के लिए आप सिंपल हमारे चैनल को विजिट करें या यूट्यूब पे सर्च करें चैनल का नाम साथ में लिख कर। मिलता है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।